ABP News ने अपने Sting Operation में एमसीडी में एक बड़े भ्रष्टाचार का पर्दाफाश किया है। हमारे साथ हैं दिल्ली प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष अनिल चौधरी। आपने देखा होगा Sting Operation ABP News का। चार बीजेपी के पार्षद हैं, तीन आम आदमी पार्टी के पार्षद हैं और सभी पैसे मांग रहे हैं अलग अलग कामों के लिए। क्या कहेंगे आप, कितना बड़ा ये आपके लिए खुलासा है या आपके लिए नई बात नहीं है? आपको लगता है?
देखिए, मुझे लगता है ये कोई नई बात नहीं, हम लगातार कह रहे हैं कि एमसीडी को बिल्कुल अड्डा बना लिया भ्रष्टाचार का। आप जो चार तीन कह रहे हैं, मुकाबला बराबर चल रहा है, यहाँ चार चार पे चल रहा है। एक अभी याद होगा अरविंद केजरीवाल की पार्षद गीता रावत, जो मनीष सिसोदिया के विधानसभा क्षेत्र से है, उन्हीं की बड़ी क्लोज पार्षद रही है, वो रंगे हाथों सीबीआई पकड़ती है। आज एबीपी चैनल ने जो पर्दाफाश किया है, ये एक सच है कि एमसीडी जो अब तक एमसीडी के नाम से जानी जाती थी, वो एमसीडी मुझे लगता है कि पूरे देश के अंदर एमसीडी का मतलब एक नया निकल के आया, मोस्ट करप्टेड करप्ट डिपार्टमेंट इन्होंने उसको नया नाम दे दिया है। जिस तरह से आरआर के नाम पे पैसा मांगा जा रहा है, ये वही पार्षद है जिनको लेंटरमैन के नाम से भी जाना जाता है। आज जो सरकारी डिपार्टमेंट का जो रेवेन्यू जनरेट होता है, जो रजिस्ट्रेशन पॉलिसी के तहत पैसा जमा करना पड़ता है, उसको बचाने के नाम पे रिश्वत मांगना, मांगना, काम की जिम्मेवारी लेना, ये दर्शाता है कि ये मिली भगत से पूरी तरह से एमसीडी को लूटा जा रहा है। आरोप प्रत्यारोप लगाते हैं, लेकिन आरोप प्रत्यारोप लगाने का मकसद कॉर्पोरेशन को बचाना नहीं है, उगाही करने का मकसद है। आज भी एक खबर छपी है, कूड़ा उठाने के नाम पर जो कंपनी है उस पर एक दबाव बना रहा है, एक पार्टी के लिए दबाव बना रहे हैं। तो मामला ये है, भ्रष्टाचार में लिप्त तमाम इनके पार्षद हैं, एमएलए हैं। तो आज अरविंद केजरीवाल बताए, बड़े बड़े ऐड आ रहे हैं भगवंत मान जी के, तो क्या अरविंद केजरीवाल इनको देशद्रोही मानेंगे? क्या इनको सस्पेंड करेंगे, पार्टी से निष्कासित करेंगे? मेरा प्रश्न ये है। दूसरा प्रश्न मेरा भाजपा से है, जो जीरो टॉलरेंस भ्रष्टाचार के नाम पे मोदी जी कहते थे ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, आज खुलेआम इनके पार्षद रिश्वत लेते हुए कैमरे में दिखाए जाते हैं। चंद दिनों पहले कुछ लोगों को भी हटाया गया था, जिसमें इनका एक मनोज महलावत इन्हीं का पार्षद था, रंगे हाथों वो भी सीबीआई और स्टिंग में पकड़ा गया था। तो ये पूरी कॉर्पोरेशन के अंदर भ्रष्टाचार के अड्डे बने हुए हैं, सरकारी रेवेन्यू को चूना लगाया जा रहा है। तमाम ऐसी खबरें हैं कि जहां एमसीडी पार्किंग में टेंडर अलॉट होना चाहिए था, बगैर टेंडर के एमसीडी के काउंसलरों की मिली भगत से पैसा लूटा जा रहा है। एडवर्टाइजमेंट में मिली भगत से जो यूनिपोल्स हैं प्राइवेट लोगों को बेचे जा रहे हैं, जो पैसा सरकार को आना चाहिए, एमसीडी को आना चाहिए, वो पैसा पार्षदों के घर में जा रहा है।
अनिल जी, अनिल जी, यही यही आज Sting Operation में ये भी हम लोगों ने दिखाया कि न सिर्फ पैसे मांग रहे हैं पार्षद, बल्कि वो बोस्ट भी, डींगे भी हाँक रहे हैं कि हम सरकार में ये कर देंगे, सरकार का रेवेन्यू छोड़ दीजिए वो हम सेट करवा देंगे। इस तरह की बातें भी हो रही हैं।
बिल्कुल, मैंने ये कहा कि बड़ी साजिश के साथ ये दोनों ही पार्टी के दल के लोग कॉर्पोरेशन को लूटने का काम कर रहे हैं, पूरी जिम्मेवारी ले रहे हैं, परमिशन की जरूरत नहीं है, हम खड़े होकर के काम लेंगे, कोई परमिशन ले भी आता है तो हम उस काम को रुकवा देते हैं। ऐसी ऐसी बातें मैंने सुनी हैं। दुख इस बात का है साहब, ये तमाम जो चोरी हो रही है, लूट मची हुई है, ये बड़े नेतृत्व के सामने हो रही है। ये छोटा मसला है, सामने आ गया। कई ऐसे मसले, स्लॉटर हाउस की जांच होनी चाहिए जो टेंडर अलॉट हुआ है, कूड़े उठाने की जांच होनी चाहिए, किस टेंडर को किसको दिया गया है, कितने का रेवेन्यू है, किस ऑफिस में जाता है, कौन डील में बैठा था। और मैं ये कहना चाहता हूं आपके चैनल के माध्यम से, आज एक बड़ा सवाल ये उठ गया है कि दिल्ली के अंदर जो रोड कटिंग हुई है, जो बड़ी बड़ी कंपनियों ने जो फाइबर केबल्स डाली है, पिछले पंद्रह सालों में कहां कहां फाइबर केबल डली है, और एमसीडी में एक ऑडिट होना चाहिए, जांच होनी चाहिए, क्या वाकई इन रोड्स पर परमिशन ली गई थी या नहीं ली गई। यदि परमिशन नहीं ली गई तो साहब ऑटोमेटिकली भगवान ने आके तो नहीं डाल दी, कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार में लिप्त पार्षदों ने उनकी मदद दी, पैसा लिया और सरकार को जमा होने वाले पैसे को अपने घर में रख लिया और वही पैसा इनके कार्यालय तक गया।
आप चाहते हैं कि जांच हो इस पूरे मामले, जो ABP News ने Sting Operation किया है, इसमें जो बातें सामने आई उसकी जांच होनी चाहिए?
सर, इसमें एबीवीपी को मैं धन्यवाद देना चाहता हूं, न्यूज चैनल को, और जांच सीबीआई की होनी चाहिए। जांच इस बात की होनी चाहिए कि दिल्ली शहर में कहां फाइबर केबल्स डली हैं, जहां जहां फाइबर केबल डली हैं उनके जोन से रिपोर्ट मांगी जाए, क्या इन रोड्स के ऊपर परमिशन ली थी या नहीं ली थी, और फाइबर किस किस नेटवर्क ने डाली है, किसका नेटवर्क वहां बिछा हुआ है, क्या उसने विदाउट परमिशन डाली है तो पैसा किसको दिया, पैसा नहीं दिया तो कानून ने फिर उन्होंने जुर्म किया है, उन पर पेनल्टी लगनी चाहिए। और एमसीडी में जो बार बार दुहाई दी जाती थी पैसा नहीं है पैसा नहीं है, तो पैसा साहब इसीलिए नहीं है, सरकार के पैसे को पार्षद खा रहे हैं। और ये पहली मर्तबा नहीं हुआ, मैं बार बार बोल रहा हूं कि जहां आम आदमी पार्टी के अपने विधायकों पर संगीन आरोप लगे हुए हैं, खुद सत्येंद्र जैन साहब के घर पे ईडी पहुंच गई, वहां मनीष सिसोदिया पर आरोप लग रहे हैं, शराब माफिया के बड़े बड़े आरोप लगे हुए हैं और इसकी जांच होनी चाहिए। इस पे हम लिखित रूप में हम आ, दिल्ली के जो नवनियुक्त अभी जो अपॉइंट हुए हैं लोकायुक्त साहब, उनके पास भी जाएंगे, कमिश्नर साहब से हम टाइम मांग रहे हैं, वो टाइम नहीं दे रहे हैं। शराब माफिया के खिलाफ भी हम कंप्लेंट देंगे। ये जो घटना आपने दिखाई इसके खिलाफ भी जांच होनी चाहिए, मैं कहना चाहता हूं।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो बड़ा पर्दाफाश किया ABP News ने और दिल्ली प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष अनिल चौधरी को आपने सुना, वो साफ साफ कह रहे हैं कि इस पूरे खुलासे की जांच होनी चाहिए, सीबीआई से जांच होनी चाहिए और एमसीडी एक तरह से भ्रष्टाचार का अड्डा बन गया है, ये आरोप लगा रहे हैं अनिल चौधरी। कैमरामैन मनोज कुमार के साथ प्रशांत, ABP News, दिल्ली।